वेल्कम प्रेंश अब हम सक्सेसिव डिफ्रेंशेशन में आगे बढ़ेंगे और आगे कुछ कुछ करेंगे और कुछ टोपिक्स करेंगे सबसे पहले हम देखेंगे आगे सबसे पहले जिखेंगे अफ मिर्स इस दो इसके आगे दोपा का डियान को मेरी और कुछ करेंगे तो सबसे पहले पहला standard formula हमें निकालना है, हम बिल्कु बेसिक से शुग पर रहे हैं, तो सबसे पहले हम इसका निकालेंगे, to find m-net derivative of x-ki-power-m, ठीक है? तो जो x-ki-power-m है, इसका हमें सबसे पहले n-th derivative निकालना है, तो ठीक है? तो x-ki-power-m को हम वल्लिकुल मनेगे, ठीक है? तो let y is equal to x-ki-power-m, इसको हम फॉस्ट equation ले लेगे, अब देखिए इसका हमें n-th derivative निकालना है, इसका, ठीक है? x-kी-power-m का, ठीक है? हम सबसे पहले हम इ पिदो एकिगी तरहें किट नहुजएगा एक्स की पावर जेगी और X की पावर म माइनस फ्क दких दो यॉ सुएका अमारे पास कितना हो जाएगा एखेटी पावर आकि आएगी न मायुन वन सब्क्रावर is 2, y3 हमाने पास कितना हो जाएगा, m into 2, m-1, x की पावर m-2 है, तो पावर आगी means m-2, x की पावर, m-3, चलते चलते हमाने पास, x, y की पावर, n, means y, n हमाने पास कितना हो जाएगा, and it's variable कि हमाने पास कितना हो जाएगा, m into m-1 into m-2, m-2, m-n plus 1, x की पावर, m-n, अब आप यहां पर देखिए, कि मैं यहीं direct कैसे लिएगा, अब आप यहां से देखिए, मैं तो बताता हूं, कि जो y1 हमें लिया था, उसमें आप देखिए, सबसे पहले हमारे पास जो y1 जो आया था, उसमें m था, y कि मैं आप में देखिए, m क्या हुजाएगा, m into m-1, m into m-1, लेकिन अगर मैं इसको change करना चाहूं, y2 है हमारे पास यहां पर, मिंस दोबार देखिए होई है, यह 1 है, तो अगर मैं इसको ऐसे लिख़ूं, m-2 plus 1, लिख सकता हमें, no problem, एकिल y3 जो आमारे पास को क्या था, m into m-1, यह था, sorry, y2 थो होगे, y3, y3 क्या था, m into m-1 into m-2, इसको में लिख सकता हम, m-3 plus 1, तो आप यहां से क्लिए रिख जब कर सकते हैं, कि जो हमारे पास को था था था, उसमें क्या जाएगा, m into m-1 into m-2 into m-3 तकाएगा, means जो यहां पर जितनी बार हमें डाइवेटिव किया है, उसको m में से उतना घटाते, उसमें एक जोड देंगे, ठीक है, तो ऐसे ही हम n-th में क्या लिख सकते हैं, m-n plus 1, ठीक है, यहां पर मवला हमें 4 में किया था, तो 4, m-4 plus 1 हो जाएगा, n-th में हमारे पास इतना उतने हैं, यहां से, m-n plus 1, यह तो हमारे पास m-th में हो जाएगा, और अगर हम देखें, y-1 में हमारे पास, क्या रहा था, x की पावर कितने आगी थी, m-1, y-2 में x की पावर, m-2, means, x की पावर वही आ रही है, जितनी पार हमने derivative किया है, उसको m में से हम घटा दे तो, ठीक है, जिसे y-2 में हमारे पास x की पावर आगी है, m-2, m-1 से जितनी पार derivative किया हो बठा देगे, y-3 में m-1 से जितनी पार derivative किया हो बठा देगे, like, तो, n में भी रहा जाएगा, m-1 से, n हम सब्टेक्ट कर देगे, तो यह आप देख सकते हैं, m-1, x की पावर, m-1, अब आप यहाँ पे देखिए, हमने निकाला इसका derivative है, x की पावर, m का, ठीक है, n है, अब आप यहाँ से देखिए, अगर हमारे पास m जो है, if m is a positive integer, okay, and m is equal to m, m मारे पास कोई भी positive integer है, ठीक है, और कोई एक दूसरा integer है, n हो m की equal है, ठीक है, तो हम n की जगया पे भी input कर सकते हैं, ठीक है, कोई दूसरा integer है हमारे पास, n वो भी m की equal है, तो हम n की जगया पे m रख सकते हैं, ठीक है, हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, एक्चुलिए हमें इसको simplify करना है ओ जाला ताकि हम जब result काई उच करें तो हम easily cut पाएं तो अब यहां पर देखिए m जो है इसकी ज़गते हम input कर शकते हैं यहां पर भी यहां पर भी n की ज़गते हम input कर शकते हैं ठीक है तो यहां से कितना आएगा यहां पर यहां पर हमारे पास आएगा 1 और यहां से देखिए तो क्या हो जाएगा यहां पर हमारे पास इसकी ठीक है तो यहां पर हमारे पास पास कितना आएगा अगर हमारे पास x की कोई भी पावर घीवन हो ठीक है आप एग्जामपल लेके देखिए हमालों आपास x की पावर 3 है तो इसका हम nth derivative निकालेगे ठीक है एक्स का nth derivative एक्स की पाउर तीन का nth derivative तो अगर हम निकालेगे वो तो 0 आजेगा ठीक है लेकिन अगर हम देखिए तो y3 निकाल सकते हैं इसकेस में y3 माने पास कितना आलाजी है 3 का फेक्टोलियरिस पॉर्मिलों के अनुसार है तो आप चेकर के देख सकते हैं y अगर हम इसको y के इक पर मानें तो y मुझेगा 3x स्केर, y2 6x और y3 6, 3 का फेक्टोलिक 6 होता है ठीक है तो इस फोर्मिला आप यहांसे लेरिफाई हो गया ठीक है तो y m आमारे पास आगया m का टोरियल और सेल पैटर्ण पे हम नेक्स्ट स्टेंडर्ड रिजर्ट इठालते हैं अब x की पावर m था अब हमारे पास हो जाएगा ax प्लस b की पावर m ठीक है? ax प्लस b की पावर m तो वैसे ही हम इसको y के इक पर मान लेगे अब x की जगया पे हमारे पास x की जगया पे x प्लस b हो गया ठीक है? तो इसको फस्टी पर सम्हाल लेगते हैं ठीक है तो आब हम फस्ट derivative में रिकारेंगे तो y हम हमारे पास कितना आएगा? अग्री आप जगी पावर शबसे टारेंगे तो m into a x plus b की पावर m minus 1 अब अन्दर वाद एका करेंगे x plus b खा, x plus b का differentiation हो गाएगा a, ऐसे ही y कारेंगे तो m into a as it is ठीक है? x plus b का करेंगे, अब हम constant as it is x plus b पावर m minus 1 गाएगा m minus 1 गी, x plus b t पावर m minus 2 और x plus b का करेंगे तो a बार आएगा फिर्शे, तो means a square हो जाएगा तो y 3 हमारे पास कितना हो जाएगा? m into m minus 1 as it is और a square भी हम as it is रख लेकते हैं, ठीक है? x plus b t पावर m minus 2 का कितना होदा, m minus 2 बार x plus b t पावर m minus 3 हो जाएगा ठीक है? और x plus b का करेंगे तो a और बार आएगा, means q तो आप यहांसे देखिए एक चीज, पीछे वाले तुस्वार में किया था उस basis पे आप देखें यहांके m into m minus 1 into m minus 2 y 3 पे यहाँ आएगा हमारे पास m minus 3 plus 1 कैसे बोल सकते हैं? means m में से जितनी बार derivative किया है उसको घटाकर एक जो रेंगे means m minus 3 plus 1 हो जाएगा तर्माइटरी की बाद करेंगे तो और x plus b की पावर m minus 3 है और a देखें a जितनी बार derivative किया उतनी पावर आगे है हम यहाँ से क्या बोल सकते हैं? y n हमारे पास कितना हो जाएगा? m into m minus 1 into m minus 2 up to so on up to m minus n plus 1 और a की पावर कितनी हो जाएगी? n n और x plus b की पावर कितनी हो जाएगी हमारे पास? m minus n ठीक है? अब आप यहाँ पे लेखें अगर हमारे पास m positive integer है कोई नहीं actually हम नहीं का लिए x plus b की पावर m का ठीक है? हम चाहेंगे कि सारा का सारा हम m में रखे ठीक है? तो अगर m हमारे पास कोई भी positive integer है ठीक है? और n हमारे पास m के इकवल है ठीक है? कोई और दूसरा integer लिए नहीं के इकवल तो हम n की जगे पे m replace कर सकते हैं तो y m हमारे पास किसके इकवल आजाएगा? अगर m के इकवल तो m माइनस m प्लस 1 यहां पे a की पावर m और a x प्लस b की पावर m-m 0 means a x प्लस b की पावर 0 means 1 यहां से m-1 m-m 0 plus 1 means 1 तो यहां से इतना गुत के जास a की पावर m और यहां से बीए तो 1 से चुरू बोटार M तक है, ठीक है, तो M का फेक्टोमिल हो जाए ना तो तिक मारे बारे पास, M का फेक्टोमिल M एकी पावर M, ठीक है, तो आप यहां से इस को रूल लगा, डारेक्ट उज़र के अगर आपको मालो कोई भी लाइक इस पर में दिया हो आपको, अगर हम आपको निकालना है, 3rd डारेक्ट, तो इसमें आपको यह चीज़ देखने करेंगे, जितनी हमारे पास M है, मिंच जितनी पावर निवन है, वही डारेक्टी हम डारेक्टी फोर्मूल का उज़र करते हैं, तो आप यहां से अगर आपको 3rd डारेक्टी निकालना हो, तो y3, तो किसको आपको रूलेका उरेक्टीश करते हैं, मिंच 3का उर्मूल्य का इंटु 8 की पावर 3, मिंच 8 कीपना हमारे पास 2, 2 की पावर 3, 8, 3का उर्मूल 6, तो 8 तो आपक यह से अगर 5 का उर्मूल्य करते हैं, तो यहांसे देख सकते 48 आ रहा है इन फॉर्मूलास का हम आगी उस करेंगे हों बोथ पार्टेमन है यह तो आप यह से देख सकते हैं अब नेक्स आगे बढ़ते हैं अब देखिए अब जश्ट फोड़ा सा च्रीमेंट फोड़ा नहीं पास अब हमारी पास आ रहे है वान आपको एक्स प्लस बी का अब देखिए यहां पर इसका अब इस प्रमूलास का अब आप इस फोर्मूला को सबसे पहरें आपको एक्स प्लस बीक पर्माने नहीं तो अब देखिए हम जो पीछे वाला हमने यूज किया था जो में फोर्मूला निकला था उस प्रम में आप लिख सकते हैं इसको ठीक है अब उसी तरीके से सोल करेंगे हम अब इसको उसी तरीके से सोल कर सकते हैं तो एक्स y is equal to a x plus b की पावर माइनस 1 जो है इस को हम फ्रस्ट एक्विसन लेने अब फस्ट डेरिवेट इस निका लेने तो माने पास कितना आएगा माइनस 1 आएगा चाहेगा x plus b की पावर कितनी हो जो है इस प्रस्ट डेरिवेट इस प्रस्ट डेरिका कितना हो जो हैगा माइनस 2 माइनस 4 means 3 और X plus B का त्याटिक फो मान पास A फिरस़ी आ जायेगा means A सकेल हो जारेगा याथ किक्षण अबाद दर्म y3 निकाले तो माइनस 1 माइनस 2 ऐसटीज और A सकेल देसटीज X plus B की पाव़ माइनस 3 रहितना होगो माइनस 3 आगे X plus B k power minus 4 X plus B रखिना हो जाएगा A तो आप यहां से चेक कर सकते हैं कि Y3 में कितना आजा रहा A3 Y2 में A2 तो N नहीं हमारे पास A n आणा चाहिए ठीक है ऐसे इवाप आप आपके देखिए अगर वोगा Y n निका लेंगे तो वो कितना आणा चाहिए हमारे पास Y n हम नहीं कर लेंगे तो वो कितना आएगा A to power n तो आगे हमारे पास अब आप यहां में देखिए Y3 में मारे पास इना देख आ रहा है minus 1 into minus 2 into minus 3 तो आप यहां से यह तो देख सकते हैं कि minus n तक जाएगा ठीक है means n तो आ जाएगा हमारे पास तो 1,2,3,4 आपको सुन आएगा अब देखिए X plus B का देखिए अब यहां पे देखिए अगर हमारे पास ऐसे होता Y,2 में X plus B की स्कॉर्ण में आ रहा है X plus B की पावर minus 3 है क्या हम इसको यह लेक सकते हैं minus 2 minus 1 लेक सकते हैं उत्सकों तो आप यहांपे देखिए तो Y3 क्या लेक सकते है Y3 में मारे पास आ रहे kysकों 1-3-1, तो आप कैसे देख सकते हैं, जितनी power है, वो तो minus i याएगी, मिंस जितनी बार भाद आदेख सकते हैं? अब यहांसे लेरिफाई कर सकते हैं, तो फिर भी आपको बोल कोई कन्फूजन हो, आपने में टैपर आप नहीं दी, माँ बस सॉलूशन बताओ आपको, तो N-1 होगे, हम आपको मारे पास एक बचा, माइन इस वाओ, ठीके, अब दर क्यांके देखिए, वाइलकिन, वाइलकिन देखिए, मारे पास कहाए है cat1, एक अदी, माइन डी आप बस कहाए है, तो यह माइन इस माइन सबस हो जाए है, टाफ कैसे क सकते हैं, तो 1 ख़対 1 कि وर है, सब्सक्राइब करें अब आप यहां से देखिए इसमें में माइनस एन माइनस एक सकता हूं माइनस ओमर लेके एन प्लस और आगेध बस सिंप्लिपाइए तो माइन पास य जो रहों कितना आज है का means 1 upon x plus b का n इत डेलेक्ट है minus 1 की पावर n, a n, n का फेक्ट और है, divided by a x plus b की पावर n plus 1 means जितना और आप यहां से वेरिफाइए देखिए आप यहां से चेक भी कर सकते हैं जब माले पास y1 upon x plus b था तो y1 में हमाले पास x plus b की पावर मीचे दो हो गए थी, मीचे दो हो गएगी न, means y1 जो माले पास आना था हो एना x plus b की पावर तो आ रहे थी, ठीके बाकी जो आएगा हो तो देख सकते हैं यह जो x plus b की पावर है, मीचे दो हो जाएगी, means जितनी बार डावर्टी के उसके एक जादा तो यहां पी y1 जो एक बार डावर्टी के उसके जादा तो आपके फ्रेंच तो अग्रे जिवियू में मिलते हैं आप इन फोर्टास पर देख से लेए तो थैंक्स फ्रेंच प्रेंच